नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सभी लोग बढ़िया होंगे और इसी उम्मीद के साथ आज का वीडियो शुरू करते हैं, जहां आज हम लोग बात करने वाले हैं पाकिस्तान लीग का जो मैच नंबर 3 खेला जाएगा, जहां पे एक तरफ होगी मुल्तान सुल्तान की टीम जो कि एक T20 match इस सीजन का खेल चुकी है, दूसरी तरफ होगी क्वेटा ग्लैडिएटर्स जो कि इस सीरीज का अपना पहला मैच खेलने वाली है और मैच खेला जाएगा मुल्तान पे, यानी कि एक मैच जो मुल्तान की टीम है वो खेल के आ रही है मुल्तान में, लेकिन इस सीजन का ये इनका मुल्तान पे पहला मैच होगा। तो किसका पलड़ा भारी रहेगा, किसका पलड़ा थोड़ा सा झुका हुआ रहेगा, कौन से प्लेयर्स के फ्लॉप होने के चांसेस रहेंगे, कौन से प्लेयर्स आपके लिए गेम चेंजर बन सकते हैं, इन सभी चीजों पे आगे इस वीडियो में हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। तो विदाउट एनी सेकंड स्किप किए पूरा वीडियो देखिएगा और अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी वीडियो के नीचे आपको सब्सक्राइब बटन मिलेगा, उस पर क्लिक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, जिससे कि आने वाले वीडियोज आप सबसे पहले देख सके। सो चलिए गाइस वीडियो को शुरू करते हैं, आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले ये देखिएगा, ये हमारा टेलीग्राम चैनल है। अगर आपने टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है आप कर लीजिए, because free of cost है, आपका एक भी पैसा नहीं लगेगा। जुड़ना कैसे है, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहां पे आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, उस लिंक पे क्लिक करके आप लोग टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। अब देखिए सबसे पहले वेन्यू को लेके बात करते हैं। वेन्यू रहेगा, देखिए आप देखोगे तो वेन्यू रहेगा मुल्तान क्रिकेट स्टेडियम, मुल्तान में ये मैच खेला जाएगा। अब देखिए पिच कैसी रहेगी। जो पहला T20 match हुआ था जहां पे मुल्तान और शायद लाहौर खेली थी, वहां पे अगर आप उस मैच को देखोगे तो आपने कहीं ना कहीं पाया होगा कि एक फ्लैट विकेट वहां पे देखने को मिली थी, एक फ्लैट विकेट वहां पे देखने को मिली थी जहां पे बॉल है वो बैट पे बहुत ही अच्छी तरीके से आ रही थी। तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा बैट्समैन को एडवांटेज था, कहीं ना कहीं बैट्समैन को थोड़ा सा एडवांटेज था। स्टार्टिंग में ज्यादा मूवमेंट भी नहीं था, तो थोड़ा बहुत बैट्समैन को सपोर्ट करेगी बॉलर्स के कंपैरिजन में। हाँ, मिडिल ओवर्स में फिर स्पिनर्स अच्छा कर सकते हैं अगर वो भी एबल हुए, यानी कि अगर उतना इंपैक्ट हुआ, एक्सपीरियंस हुआ, तो वो वहां पे फंसा सकते हैं बैट्समैन को मिडिल फेज में, और वो भी सेकंड इनिंग्स के। तो ये चीज ध्यान में रखिएगा। बाकी अगर मैं आपको बताऊं कि जो 44 मैचेस खेले गए हैं, 3 बैटिंग फर्स्ट ने, एक मैच है वो चेजिंग करने वाले टीम ने, 171 का एवरेज स्कोर है। आप देखोगे 4 मैचेस में से एक मैच में 150 से नीचे की स्कोरिंग हुई है, बाकी 3 मैचेस में 150 से ऊपर का ही स्कोर गया है। अब जो 2 मैचेस पीएसएल के खेले जा चुके हैं, दोनों आप ये बोल सकते हो कि हाई स्कोरिंग हुए हैं। अब आपके लिए एक लो स्कोरिंग मैच आने वाला है, समझिएगा इस चीज को। ये या तो ये मैच आपके लिए लो स्कोरिंग आएगा या फिर अगला मैच आपके लिए 150 या फिर 150 से नीचे का, यानी कि लो स्कोरिंग मैच आपके लिए आने वाला है। अब ये क्या हो सकता है लो स्कोरिंग, हम टीमें देखेंगे और उसके ऊपर बात करेंगे। आगे बढ़ते हैं। जो लास्ट के 3 हेड टू हेड मैचेस खेले गए हैं, ये देखिए 13 फेब को खेला गया था। क्वेटा ग्लैडिएटर सॉरी लाहौर कलंदर्स एक ने 175 किए थे, मुल्तान ने 174, एक रन से है वो मुल्तान हार गया था। पेसर्स को 7 और स्पिनर्स को 3 विकेट मिली थी। ये इसी सीजन का है। 19 सितंबर को केपीके ने 140 किए थे और सिंध ने 141 कर दिए। पेसर्स को 10 और स्पिनर्स को 1 विकेट मिला था। ये पाकिस्तान की डोमेस्टिक लीग का मैच था। यहां पे देखोगे, यहां पे सीपी ने 179 किए थे और सिंध ने 185 कर दिए, पेसर्स को 4, स्पिनर्स को 8। अगर आप इन मैचेस को निकाल भी दोगे, यहां पे भी आप देखोगे तो 13 विकेट्स गिरी थी, स्पिनर्स ने यहां पे भी अच्छा किया था। यहां ऑफकोर्स स्पिनर्स को विकेट नहीं मिली थी, लेकिन ये एक लो स्कोरिंग मैच हुआ था जहां पे सिंध ने केवल 14 ओवर में मैच को कवर कर लिया था। ये इसी सीजन का है। यहां पे देखोगे विकेट्स कितनी गिरी थी, 12 विकेट्स गिरी थी यहां पे, टोटल 12 विकेट्स गिरी, 7 पेसर्स को, 3 स्पिनर्स को। इसमें से 3 स्पिनर्स को विकेट मिली थी। इसका मतलब कहीं ना कहीं आज भी आपको काफी स्पिनर्स देखने को मिलेंगे, तो स्पिनर्स के पलड़े में कहीं ना कहीं थोड़े विकेट्स है वो जा सकते हैं। काफी स्पिनर्स आपको खेलते हुए दिखेंगे और वो कौन है जो विकेट चटका सकते हैं, इस पे हम लोग है वो डिस्कशन करेंगे। देखिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। ये हेड टू हेड मैचेस है, अगर आप इनको देखोगे तो यहां पे देखोगे तो यहां पे मुल्तान सुल्तान ने मैच जीता, यहां पे देखोगे तो यहां पे भी मुल्तान ने जीता, यहां देखोगे यहां पे भी मुल्तान ने जीता। तो जब आप इन दोनों टीमों को कंपेयर कर रहे हो तो मुल्तान सुल्तान की टीम है वो यहां पे अच्छा कर रही है हेड टू हेड में। तीनों ही मैचेस को देखोगे तो बड़े मार्जिन से यहां पे क्वेटा ग्लैडिएटर्स को मात दी है मुल्तान सुल्तान ने। अब कुछ जो परमानेंट प्लेयर्स है, जैसे कि यहां पे जैसन रॉय खेल रहे थे, नहीं है, 38 रन थे। शान मसूद देखोगे तो यहां पे इनके 57 थे, रिजवान के 23 थे, 83 थे, खुशदिल शाह ने 10 + 2 थे, दहानी के यहां पे 2 विकेट थे। उसके बाद देखोगे यहां पे इमरान ताहिर के है वो 1 विकेट था, नसीम शाह फ्लोप थे, अहमद आप 17 फ्लोप बोल सकते हो पर ये नाबाद थे। उसके अलावा will Shamit ने 1 किया था। यहां पे भी शान मसूद थोड़ा सा कॉमन जा रहे हैं, शान मसूद ने यहां पे भी अच्छा किया, ऑफकोर्स रिजवान फ्लोप थे, अहमद फ्लोप थे, will Shamit flop थे, इफ्तिखार एवरेज थे, हसनैन को 2 विकेट थी। खुशदिल शाह ने यहां पे भी अच्छा किया था, 3 विकेट निकाले थे। और खुशदिल शाह क्यों विकेट निकाल रहे हैं यह भी मैं आपको बताऊंगा। इमरान ताहिर भी यहां पे अच्छे थे, शान मसूद ने यहां पे भी परफॉर्म किया है। तो डेटा देखोगे Shan Masood head to head में बहुत शानदार दिख रहे हैं। अहमद यहां पे भी फ्लोप थे, नवाज 10 + 1, शहजाद, खुर्रम शहजाद को 2 विकेट, खुशदिल शाह 20 नाबाद थे, दहानी फ्लोप थे, इमरान ताहिर फ्लोप थे। रिजवान कहीं ना कहीं थोड़े से फंसे हैं, एक मैच में आप 83 निकाल दो, उसके अलावा यहां फंसे थे, यहां पे फंसे थे। लेकिन आप जब बात करते हैं शान मसूद की, तो शान मसूद ने यहां पे काफी बढ़िया परफॉर्म किया है। फोकस करना इस प्लेयर पे। और एक नाम आ रहा है खुशदिल शाह का। आप खुशदिल शाह कितना इंपॉर्टेंट हो सकते हैं वो भी मैं बताऊंगा, लेकिन उससे पहले 6 ओवर्स का पावर प्ले में क्या क्या रहता है वो जान लेते हैं। हमने 6 ओवर्स के पावर प्ले में क्या देखा था? हमने 6 ओवर्स के पावर प्ले में क्या देखा था कि पावर प्ले में विकेट्स थोड़ी सी कम दिखी है इस वेन्यू पे, पावर प्ले में विकेट्स थोड़ी सी कम दिखी है। और जो टीम चेस कर रही है, जो टीम चेस कर रही है उसके कहीं ना कहीं काफी मैचेस ऐसे हुए हैं जहां पे पावर प्ले में विकेट्स नहीं गिरी है। और लास्ट मैच में क्या हुआ? लास्ट मैच में यही हुआ कि 50 रन बने फर्स्ट इनिंग्स के 0 विकेट पे और 53 रन बने 6 ओवर्स में यहां पे सेकंड इनिंग्स के। तो चीजें अगर समझोगे तो मजा आएगा। बाकी अगर यहां पे कोई भी टीम जैसे कि क्वेटा ग्लैडिएटर्स की टीम पहले बैटिंग करती है तो कहीं ना कहीं उनके विकेट्स देखने को मिल सकते हैं। चेजिंग के दौरान भी है वो उनके विकेट्स देखने को मिल सकते हैं। किसके? क्वेटा ग्लैडिएटर्स के। जी हां, क्वेटा ग्लैडिएटर्स के है वो फर्स्ट और सेकंड इनिंग्स दोनों में चांसेस रहेंगे कि एक आधा एक दो विकेट है वो इनके पावर प्ले में चले जाए। तो इसको समझ लेना, मैंने लास्ट मैच में आपको टोटली इसको समझा दिया था। बाकी देखोगे मुल्तान की प्लेइंग इलेवन मुझे नहीं लग रहा कि कोई चेंजेस होने चाहिए, जहां पे Mohammad Rizwan, Shan Masood, David Miller, Kieron Pollard, Khushdil Shah, Usman Khan. अब यहां पे उस्मान खान यहां पे एंट्री मार सकते हैं डेविड मिलर की जगह। अकील हुसैन, शहनाज धानी, समीन गुल, यहां पे देखोगे क्या है ये एहसानुल्लाह, ये 11 प्लेयर्स है। अब देखिए डेथ में गेंदबाजी कौन करते हैं? लास्ट मैच में इंसाउल्लाह ने 19वां ओवर डाला था, यानी कि डेथ में गेंदबाजी की थी। यहां पे समीन गुल ने 18वां ओवर डाला था, ये भी डेथ में आए थे। शहनवाज दहानी ने 16वां और 20वां ओवर डाला था, यानी कि जो मेन गेंदबाज है दो 16 ओवर के बाद 2 ओवर डाल सकते हैं, वो डाल सकते हैं शहनवाज दहानी। बाकी उस्मान मीर और समीन गुल में से 16 ओवर के बाद एक ओवर किसी को मिल सकता है, वो आप प्रेडिक्ट नहीं कर सकते। लास्ट मैच में ऑफकोर्स है वो समीन गुल ने किया, बाकी इंसाउल्लाह का फिर एक ओवर है वो आपको डेथ में देखने को मिल जाएगा। अब नाम आता है एक तो अकील हुसैन का और एक नाम आता है खुशदिल शाह का। खुशदिल शाह फोकस करना, लास्ट मैच में इनको गेंदबाजी नहीं दी गई, लेकिन जब ये हेड टू हेड में भिड़े हैं इस टीम के सामने तो इन्होंने विकेट्स काफी निकाली है। सामने वाली टीम में अगर आप देखोगे जो टॉप 6 है, टॉप 6 में आपको टॉप 5 है जो राइट हैंड बैट्समैन मिलेंगे, और ये गेंदबाजी क्या करते हैं, left arm orthodox right hand batsman top 6 में टॉप 5, तो वहां पे चांसेस रहेंगे। अब ओवर ना दें ये अलग चीज है, बट ये ओवर करते हैं। हेड टू हेड में अच्छी विकेट्स निकाली है, उसके अलावा बीपीएल में अभी अच्छा करके आ रहे हैं, तो उस चीज को देखते हुए मुझे लगता है इनको ओवर मिलने चाहिए। अगर ओवर मिलने के चांसेस रहते हैं, मुझे लगता है कि आपको इनको अगर पहले बैटिंग करती है मुल्तान की टीम, उस कंडीशन में आपको मौका इनको देना चाहिए। फोकस कीजिएगा, सारी चीजें आपको क्लियर कर देंगे।
देखिए फुल स्टैट्स की बात करते हैं। रिजवान है, एक मैच 75 रन है वेन्यू पे, 9 में 50 का एवरेज, हेड टू हेड में काफी बढ़िया रहे हैं। रिसेंट फॉर्म देखोगे लाजवाब है, मैक्सिमम लोग इनको है वो सीबीसी करके चलेंगे। शान मसूद 4 मैच में 37 का एवरेज वेन्यू पे है। उसके अलावा देखोगे हेड टू हेड में 47 का एवरेज है, 6 मैच में 283, तो हेड टू हेड काफी बढ़िया इनका रहा है। रिसेंट फॉर्म देखोगे आप एवरेज मान सकते हो, उतना ज्यादा फ्लो भी नहीं रहे और बढ़िया भी नहीं रहे हैं, लेकिन ये पीएसएल में अच्छा कर लेते हैं। डेविड मिलर एक मैच 25 का एवरेज, एक मैच 73 रन की हेड टू हेड में। रिसेंट फॉर्म देखोगे बहुत बढ़िया रहा है, कहीं पे आपको not out देखने को मिले। तो डेविड मिलर मेरे लिए यहां से एक इंपॉर्टेंट गेम चेंजर पिक। यहां पे कायरन पोलार्ड भी एक ऑप्शन है। अगर यहां पे मुल्तान की टीम पहले बैटिंग कर रही है दोस्त, इन दोनों में से या तो दोनों को ट्राई कर लेना या एक को ट्राई कर लेना, यहां पे आपका गेम बदल सकता है। कायरन पोलार्ड एक मैच 19 रन, 7 मैच में 31 का एवरेज है वो हेड टू हेड में है। रिसेंट फॉर्म देखना आप इनका 86 + 1, 67, 50, 19, 83, सॉरी 43, 20, तो लाजवाब रहे हैं कायरन पोलार्ड भी, फर्स्ट बैटिंग में ट्राई कर सकते हो। उसके अलावा खुशदिल शाह देखोगे 4 मैच 32.5 का एवरेज, एक विकेट इस वेन्यू पे है। 7 मैच में 12 का एवरेज, 6 विकेट है। बैटिंग वाइज थोड़े से ड्रॉप दिखे लेकिन 6 विकेट भी इन्होंने निकाली है। लास्ट मैच में 12 थे, 40 + 0, 23, 12 + 0, 13 + 0, 30 + 2, तो ये बीपीएल में काफी बढ़िया करके आ रहे हैं। खुशदिल शाह गेंदबाजी करने के कहीं ना कहीं चांसेस रहेंगे। तो अगर यहां पे मुल्तान की टीम पहले बैटिंग कर रही है, उस कंडीशन में मुझे लगता है कि आपको खुशदिल शाह को ट्राई करना चाहिए। ऑफकोर्स ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना, अगर स्मॉल लीग में नहीं कर रहे हो। उस्मान खान देखोगे एक मैच 0 रन है इस वेन्यू पे, हेड टू हेड खेला नहीं है। रिसेंट फॉर्म देखोगे बीपीएल में अच्छा करके आए थे लेकिन उतना इंपैक्ट है नहीं। अकील हुसैन है, एक मैच 0 विकेट इस वेन्यू पे, हेड टू हेड में देखोगे खेले नहीं है। रिसेंट फॉर्म देखोगे भाई ये विकेटलेस जाना थोड़ी सी उतने जाते नहीं है और सामने वाली टीम में तो आपको राइट हैंड बैट्समैन भी दिखेंगे, तो अकील हुसैन मेरे लिए टीम में बनते हैं। उस्मान मीर एक मैच 2 विकेट, 3 में 3 हेड टू हेड में है। यहां पे देखोगे तो इन्होंने भी अच्छी गेंदबाजी किया, लास्ट मैच में भी इनको एक विकेट मिला था। इन दोनों में से आप एक ले सकते हो, उस्मान मीर और इंसाउल्लाह में से। शहनवाज दाहनी को मैं लेके जाऊंगा, एक मैच 1 विकेट है, 2 में 2 हेड टू हेड में। रिसेंट फॉर्म देखना अच्छा कर रहे हैं, तो फर्स्ट बॉलिंग में मेरे लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है। चेजिंग के दौरान अगर इनकी टीम पहले बैटिंग कर रही है उस वक्त अगर चांस लेना चाहो आप शहनवाज दाहनी ड्रॉप कर सकते हो। समीन गुल है, एक मैच 0 विकेट इस वेन्यू पे, 6 में 7 है हेड टू हेड में। रिसेंट फॉर्म देखोगे उतना कुछ खास रहा नहीं है, लेकिन लास्ट मैच में इन्होंने 18वां ओवर डाला है। यहां पे देखोगे इंसाउल्लाह एक मैच 2 विकेट है, वेन्यू पे नहीं खेले। बाकी यहां पे रिसेंट फॉर्म देखोगे शानदार रहा है, लास्ट मैच में भी सबसे ज्यादा विकेट टेकर रहे थे, 2 विकेट निकाली थी। तो मैं इनको मुझे लगता है इंशाउल्लाह दहानी और अकील हुसैन, ये तीन मुझे यहां से इंपॉर्टेंट लग रहे हैं लेने के लिए टीम में। बाकी बेंच पे आपको कौन दिखेंगे? नावीद है, नावीद शानदार लेग स्पिन गेंदबाजी करते हैं। Tim David, Rilee Rossouw, Amad Butt, Abbas Afridi और आप देख सकते हो, इनमें से कोई खेले ध्यान में रखिएगा। जोशुआ लिटिल भी है, मोहम्मद सरवार भी है। अब देखिए Quetta Gladiators, Jason Roy खेल रहे हैं, मार्टिन गप्टिल, मोहम्मद हफीज है, उमार अकमल है, सरफराज अहमद है, इफ्तिकार अहमद, मोहम्मद नवाज है, ऑडिन स्मिथ है, वनिंदु हसारंगा है, मोहम्मद हसनैन है और नसीम शाह है। ये 11 प्लेयर्स है जहां पे नसीम शाह आपको डेथ में दिख सकते हैं, नसीम शाह दिख सकते हैं, हसनैन आपको डेथ में दिख सकते हैं, हसनैन नहीं दिखेंगे तो फिर आपको ऑडिन स्मिथ है वो डेथ में दिखेंगे। अब यहां पे देखोगे नवाज, सामने वाली टीम में लेफ्ट हैंड प्लेयर्स थोड़े से ज्यादा है तो शायद इजीली खेल जाए, बट ये आपको बैट से भी हैंडल करते हैं। इफ्तिकार अहमद का देखोगे तो आपको एक दो ओवर इफ्तिकार अहमद दे सकते हैं, because सामने वाली टीम में देखोगे तो आपको David Miller left hand player मिल जाते हैं, तो डेविड मिलर हो गए। उसके अलावा अगर आप लोग देखोगे तो खुशदिल शाह लेफ्ट हैंडी हो गए, तो 3-4 बैट्समैन वहां पे आपको लेफ्ट हैंडी मिल रहे हैं। तो उस कंडीशन में मुझे लगता है इफ्तिकार अहमद को ओवर मिलने चाहिए और नवाज के या फिर यहां पे ऑडेन स्मिथ के, इनके एक दो ओवर है वो कटने के चांसेस रहेंगे। फुल स्टैट्स की बात करते हैं, सबसे पहले जैसन रॉय का नाम आता है इस वेन्यू पे, एक मैच में 30 का एवरेज है, दो मैच में 34 का एवरेज है। हेड टू हेड में रिसेंट फॉर्म देखोगे, इस एक 61 को निकाल दो, T20 cricket Jason Roy के लिए खराब, बिल्कुल खराब चल रहा है, ध्यान में रखिएगा। मार्टिन गप्टिल वेन्यू पे नहीं है, एक मैच 11 रन है, रिसेंट फॉर्म देखोगे उतना खास नहीं है। एक चीज मार्टिन गप्टिल की, जब भी ये किसी लीग में खेलते हैं मैं हमेशा बोलता हूं दोस्त ये परफॉर्म कर लेते हैं, लेकिन इनको एक दिक्कत रहती है कि यार ये 30-35 रन इसको बड़े स्कोर में कन्वर्ट नहीं कर पाते। 10 में से केवल एक मैच ऐसा हो सकता है जो शायद आज हो जाए कि ये 50 से प्लस की स्कोरिंग करते हैं, बाकी इनका स्कोरिंग पता है क्या रहती है, 20, 25, 30, 35, 32, 34, ये इनकी स्कोरिंग रहती है। इससे मुझे है ना वो काफी दिक्कत रहती है जब ये परफॉर्म करने के लिए आते हैं। बाकी मोहम्मद हफीज मैं लेके जाऊंगा, वेन्यू पे नहीं खेले, 10 मैच 35 का एवरेज है, 69 + 0, 28 + 0, 49 + 0 है, तो प्लेयर शानदार है मोहम्मद हफीज। उसके अलावा देखोगे उमर अकमल वेन्यू पे नहीं है, 4 मैच में 32 का एवरेज इनका हेड टू हेड में रहता है। रिसेंट फॉर्म देखोगे तो ज्यादा क्रिकेट खेलते नहीं है, इंटरनेशनल बिल्कुल ही नहीं खेल रहे हैं, तो उमरान अकमल अगर आप जाना चाहो तो फिर ऊपर इन दोनों को ड्रॉप करके इन दोनों के साथ जा सकते हो। सरफराज अहमद है, एक मैच 3 रन, 7 मैच में 19 का एवरेज। रिसेंट फॉर्म देखोगे तो उतना कुछ खास नहीं है और हेड टू हेड में भी उतना कुछ खास किया नहीं है, 19 का एवरेज इनका रहता है यहाँ पे।
इफ्तिकार अहमद, ये प्लेयर आप ले सकते हो, स्पेशली अगर पहले बैटिंग कर रही है क्वेटा की team. एक match 14 run 1 wicket, head to head 7 match 13 का एवरेज 2 विकेट, तो हेड टू हेड एकदम ही खराब है। वेन्यू भी उतना कुछ खास नहीं है। यहां पे देखोगे 4 51 10 + 0 13 + 0 17 + 0, तो लास्ट के बीपीएल के कुछ मैचेस उतने बढ़िया रहे नहीं थे इफ्तिकार अहमद के। स्टार्टिंग के मैचेस काफी बढ़िया थे, लेकिन लास्ट के कुछ मैचेस है वो अच्छे रहे नहीं थे इफ्तिकार अहमद के लिए। फर्स्ट बैटिंग में ले सकते हो because इनको भी ओवर डालने के चांसेस रहेंगे और मोहम्मद हफीज के भी रहेंगे, ये रेगुलर डाल रहे हैं। नवाज है एक मैच 1 विकेट, 8 में 12 का एवरेज 7 विकेट है। रिसेंट फॉर्म देखोगे तो इनका भी उतना बढ़िया नहीं रहा बीपीएल में, विकेट्स इनको मिल नहीं रही थी, यहां पे भी थोड़ा नीचे आ रहे हैं। इनके सिलेक्शन काफी दिखेंगे, बट अगर आप चाहो तो ड्रॉप कर सकते हो। मैं शायद मोहम्मद नवाज को ना लेके जाऊं, स्पेशली अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग कर रही है तो मैं फिर शायद इनको ड्रॉप करके जाऊंगा। ऑरेंज स्मिथ है, वेन्यू नहीं है, हेड टू हेड नहीं है, 7 + 2 17 + 0 1 + 2, तो इन्होंने अच्छा किया है। तो ऑरेंज स्मिथ आपको डेथ में भी दिख सकते हैं, ये ध्यान में रखिएगा। हसारंगा वेन्यू पे नहीं है, हेड टू हेड नहीं है, 55 + 1, 31 + 3, 14 + 1, तो ऐसी परफॉर्मेंस आपको कौन देगा? तो यहां पे भी आपको मैक्सिमम लोग इनको वीसी करते हुए दिखेंगे। बट एक चीज का ध्यान में रखिएगा, इनको विकेट टेकर गेंदबाज है, विकेट ये निकालते हैं, बट ध्यान में रखिएगा बैटिंग वाइज शायद आपको वो परफॉर्म करके ना दे, क्योंकि बहुत 9 नंबर पे आपको दिख रहे हैं। हसनैन है, एक मैच में 1 विकेट, 5 में 6, रिसेंट फॉर्म देखोगे उतना बढ़िया नहीं है, अगर डेथ में नहीं आते हैं तो फिर ड्रॉप कर देना। नसीम शाह है, 1 में 1 विकेट है, 3 में 2 है, रिसेंट फॉर्म आप इनको बिल्कुल नहीं छोड़ सकते, तो मैं यहां से नसीम शाह को है वो अपनी टीम में लेके जाऊंगा। बाकी नवीन उल हक है, will Shamit का ध्यान में रखना, हालांकि इनका हेड टू हेड उतना कुछ खास नहीं है, लेकिन प्लेयर शानदार है। Will Shamit, ये मुझे काफी बढ़िया लगते हैं कि प्लेयर शानदार है। बाकी अगर आप लोग देखोगे टीम देखोगे तो कुछ इस तरीके से प्लेयर्स बैटल में कुछ खास है नहीं, because एक दूसरे की टीमें इस तरीके से हुई है। यहां पे देखोगे रिजवान को मैंने रखा, इफ्तिकार को रखा, डेविड मिलर को रखा, शान मसूद को रखा। हसरंगा, ये आप वाइस कैप्टनसी चेंज कर सकते हो हसरंगा की। नवाज को आप ड्रॉप कर सकते हो, मैंने कंडीशंस आपको बता दी। खुशदिल शाह को रखा और एन स्मिथ को रखा, इन दोनों को मैं या तो ड्रॉप कर सकता हूं, समझना है। नसीम शाह, अकील हुसैन और दाहाने। अब यहां पे ऐड कर सकते हो अगर आप चाहो तो इंसाउल्लाह को है वो ऐड कर सकते हो। अगर पहले बैटिंग करती है इनकी रिजवान की टीम, मुल्तान की टीम, तो फिर मैं यहां पे है वो पोलार्ड को भी ऐड कर सकता हूं, पोलार्ड को ऐड कर सकता हूं। ये चीज ध्यान रखना, नवाज के जगह फिर पोलार्ड आ जाएंगे, समझ गए। बाकी इसमें कुछ चेंजेस हो सकते हैं। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो लाइक जरूर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।